आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Statement one में बोला है कि one root of the equation x square plus five x minus seven, ठीक है, quadratic इक्वेशन का जो एक रूट है वो लाई करता है इंटरवल वन कॉमा टू में, ठीक है। ये करेक्ट है या नहीं है ये अपने को पता करना है, ठीक है। सो इन स्टेटमेंट वन के अकॉर्डिंग क्या है, ये वन अगर यहाँ होगा, यहाँ टू है, तो इसका जो एक रूट है जो इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है। तो सिर्फ एक रूट है वो इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, दूसरा कहीं बाहर है, ठीक है। सो क्वाड्रेटिक इस तरह से बन जा रही होगी, ठीक है। यह है अपना x square plus five x minus seven equal to zero. तो अगर एक रूट इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, यहाँ पे मान लेते हैं ये अल्फा लाई कर रहा है, ठीक है, दूसरा रूट इसका बीटा है, अगर ऐसा है सो ये देखिए वन, वन इससे छोटा होगा तो अल्फा कहाँ से, वन से टू में ऐसा बोला है, तो इसका मतलब क्या होगा, एफ ऑफ अल्फा तो जीरो होगा, ठीक है, बट जो एफ ऑफ वन होगा, वन पे फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव, ठीक है, नेगेटिव होगी, एंड टू पे क्या होगी, पॉजिटिव होगी, एफ ऑफ टू पॉजिटिव होगी, क्योंकि आ, जो यहाँ पे कट कर रहा है ना एक्स एक्सिस को, तो इसके बाद इसका साइन चेंज हो रहा होगा, नीचे तो नेगेटिव है ऊपर पॉजिटिव है, तभी तो कट करेगा जब फंक्शन का साइन चेंज होगा। तो यहाँ से वन पे तो एफ ऑफ वन नेगेटिव और एफ ऑफ टू पॉजिटिव, ठीक है। सो मैं यहाँ से क्या बोल सकता हूँ, एफ ऑफ वन निकाल के देखते हैं इसका, तो एफ ऑफ वन क्या आ जाएगा, ये आ गया one plus five minus seven, तो ये आ गया माइनस वन, नेगेटिव, ये ट्रू है, चलो ठीक है। एफ ऑफ टू देख लेते हैं अब, ये पॉजिटिव आना चाहिए, सो टू का square plus five into two minus seven, so ये आ गया अपना four plus ten minus seven, ये आ गया सेवन, ये पॉजिटिव है, चलो ये भी ट्रू है। इसका मतलब क्या हो गया, एक रूट लाई करेगा इस इंटरवल में वन कॉमा टू में, ठीक है। तो स्टेटमेंट वन क्या हो गया मेरा, ट्रू हो गया, ठीक है। अब स्टेटमेंट टू की तरफ जाते हैं। इन्होंने बोला है कि पॉलिनोमियल है, क्या है, एफ एक्स है, ठीक है। कोई अगर polynomial f x, if p q f p into f q क्या है ये, less than zero, less than zero, then exist there at least one root f x equal to zero. इन्होंने क्या बोला है, यहाँ पे करेक्शन है, ये लेस देन जीरो, ठीक है। सो एक फंक्शन है, मान लेते हैं कोई भी पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है। अब ये ज़रूरी नहीं है वो क्या हो, क्वाड्रेटिक ही हो, कोई भी हो सकता है। अगर ये फंक्शन है तो इसमें इन्होंने क्या बोला है कि f x equal to zero के पी और क्यू में, ठीक है। सो यहाँ पे कोई पी आ रहा होगा, ठीक है, और मान लेते हैं यहाँ कहीं क्यू आ रहा है, ठीक है। इस इंटरवल में एक रूट एटलीस्ट लाई करेगा अगर f of p into f of q क्या हो, नेगेटिव हो, f of p into f of q negative हो, ये देखिए, दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन नेगेटिव कब हो सकता है? या तो उनमें से एक दोनों अपोजिट साइन के होने चाहिए, एक तो f of p greater than zero and f of q less than zero हो, ये तो केस वन है, ठीक है। केस टू ये हो सकता है कि एफ ऑफ पी वाला जो नेगेटिव हो लेकिन क्यू वाले को फिर क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव होना पड़ेगा। सो यहाँ पे अगर फंक्शन पे जो पी की जो वैल्यू होगी केस वन के अकॉर्डिंग क्या हो सकता है, फंक्शन पॉजिटिव है मतलब ऐसे कहीं होगा इधर की तरफ, ठीक है। और क्यू पे जाते ही फंक्शन नेगेटिव में आ जा रहा है, यानी इन दोनों का अगर फंक्शन कंटिन्यूस है तो मैच करेंगे, सो इस तरह से जा रहा होगा, ठीक है। सो इसका मतलब एक बार, एक ना एक बार तो ये एक्स एक्सिस को कट करेगा ही। तो यहाँ पे अगर ये, तो इसका मतलब बोल सकते हैं कि एटलीस्ट उसका वन रूट तो पॉसिबल होगा ही होगा, ठीक है। और यानी ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया। और यही इसमें, यही तो यूज हुआ था इसमें कि वन से टू में लाई कर रहा है, तो वन पे अगर नेगेटिव है और टू पे अगर पॉजिटिव है, ठीक है, साइन चेंज हो रहा है, तो एक बार तो एक्स एक्सिस को कट करेगा ही, यानी एक रूट तो अल्फा पॉसिबल होगा ही वन कॉमा टू में। तो इसका मतलब क्या हो गया, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट भी हैं और ये एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो ये आंसर हो गया करेक्ट एक्सप्लेनेशन, ठीक है, दोनों ट्रू है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।